छिंदवाड़ा में कांग्रेस सेवादल जिला अध्यक्ष सुरेश कपाले ने बताया कि आज स्थानीय स्टेडियम ग्राउंड छिंदवाड़ा कार्यालय में कांग्रेस सेवादल बोर्ड समिति की बैठक संपन्न हुई, जिसमें आगामी कार्यक्रमों की रूपरेखा बनाई गई और वार्ड सहित जिले भर में सेवादल के विस्तार हेतु निर्देश दिए गए।
साथ ही साथ आज टंटिया भील का बलिदान दिवस मनाया गया। आगे श्री कपाले ने बताया कि टंटिया भील का जन्म 1840 में मध्य प्रदेश के खंडवा में हुआ था। उनका असली नाम टंडरा भील था। उनकी गतिविधियों को देखते हुए अंग्रेजों ने उन्हें इंडियन रॉबिन हुड कहा था। टंटिया भील की वीरता और अदम्य साहस से प्रभावित होकर तात्या टोपे ने उन्हें गोरिल्ला युद्ध में पारंगत बनाया था। वह भील जनजाति के ऐसे योद्धा थे जो अंग्रेजों को लूट कर गरीबों की भूख मिटाने का काम करते थे। टंटिया भील के बारे में कहा जाता है कि उन्हें अलौकिक शक्तियां प्राप्त थी। इन्हीं शक्तियों के सहारे टंटिया एक ही समय में एक साथ सैकड़ों गांवों में सभाएं करते थे। टंटिया की इन शक्तियों के कारण अंग्रेजों के 2000 सैनिक भी उन्हें पकड़ नहीं पाते थे। आखिरकार अपने ही बीच के कुछ लोगों की मिलीभगत के कारण वह अंग्रेजों की पकड़ में आ गए और 4 दिसंबर अठारह को उन्हें फांसी दे दी गई। फांसी के बाद अंग्रेजों ने उनके शव को इंदौर के निकट खंडवा रेल मार्ग पर स्थित पातालपानी रेलवे स्टेशन के पास फेंक दिया। इसी जगह को टंटिया की समाधि स्थल माना जाता है। इतिहास को भी उन्हें याद करना चाहिए। आज इस कार्यक्रम के अवसर पर सुरेश कपाले, राकेश मरकाम, दीपक वाजपेयी, प्रेम नारायण उइके, पंचम अमरोदे, गजेंद्र इंदौरकर, बलराम सिंह चौहान, देशराज बारस्कर, दीपक घोरसे आदि प्रमुख रूप से उपस्थित हुए। छिंदवाड़ा से BCN news के लिए जिला ब्यूरो चीफ गजानन बोरकर के साथ राजेश उइके की रिपोर्ट।